आज हम देखेंगे रेखा आलेक से संबंदित कुछ मज़ेदार उधारण दर्शाई गए रेखा आलेक यानि लाइन ग्राफ को देखिए इस आलेक में क्या सूचना प्रदर्शित की गई है? दर्शाई गए रेखा आलेक में शैतिज अक्ष यानि horizontal axis पर महीने दर्शाई गए है तथा उर्ध्वाधर अक्ष यानि vertical axis पर बेची गई मोटर साइकिलों की संख्या ली गई है इस तरह से सतत रेखा यानि continuous line द्वारा वर्श 2007 के विभिन्न महीनों में मोटर साइकिलों की बेची गई संख्या दर्शाई गई है तथा बिंदू के तरेखा यानि dotted line द्वारा वर्ष 2008 के विभिन्न महीनों में मोटर साइकिलों की बेची गई संख्या दर्शाई गई है इस तरह से दर्शाय गई रेखा आलेक में वर्ष 2007 और वर्ष 2008 के विभिन्द महीनों में मोटर साइकलों की बेची गई संख्या की तुलना की गई है मार्च 2008 में मार्च 2007 की तुलना में कितनी अधिक मोटर साइकले बेची गई है दर्शाय रेखा आलेक से ग्यात होता है कि मार्च 2008 में 120 मोटर साइकले बेची गई तथा मार्च 2007 में 60 मोटर साइकले बेची गई दोनों संख्याओं में अंतर 120 रिन 60 बराबर 60 है इसलिए हम कह सकते हैं कि मार्श 2008 में मार्श 2007 की तुलना में 60 अधिक मोटर साइकले बेची गई दोनों वर्षों के कौन से महीने में बेची गई मोटर साइकलों की संख्या समान है दर्शाय रेखा आलेक में सतत रेखा और बिंदु कित रेखा एक बिंदु पर प्रतिचेद यानि इंटरसेक्ट कर रही है प्रतिचेदन बिंदु अप्रेल महीने पर स्थापित है इससे हमें ग्यात होता है कि दोनों वर्षों के अप्रेल महिने में बेची गई मोटर साइकलों की संख्या समान है चलिए अगला उधारण देखे रमेश ने एक पौधा लगाया हर सबता के अंत में उसने पौधे के लंबाई ग्यात की जो इस प्रकार थी एक एकाई बराबर दो सेंटिमीटर यह पैमाना लेकर दी गई सूचना को रेखा आलेक के रूप में निरूपित कीजिए एक रेखा आलेक ऐसे आकड़े प्रस्तुत करता है जो समय के साथ साथ लगातार बदलते हैं रेखा आलेक में आकड़े बिंदू द्वारा प्रदर्शित किये जाते हैं अब चलिए दर्शाई गई सूचना के आधार पर रेखा आलेक कीजे कागस पर दो परस पर लंब रेखाएं कीजे शैतिज रेखा एक्स अक्ष और उर्ध्वाधर रेखा वाय अक्ष है हम एक्स अक्ष पर सब्ता हमें समय दर्शाएंगे इसी प्रकार हम एक इकाई बराबर दो सेंटिमीटर पैमाना लेकर वाय अक्ष पर पौधे की लंबाई दर्शाएंगे यहाँ सबसे अधिक मान 11 सेंटिमीटर है इसलिए हम वाय अक्ष पर लंबाई इससे अधिक संख्या जैसे 12 cm पर समाप्त करेंगे अब हम आकडों को बिंदु द्वारा अंकित करेंगे प्रारंभ में यानि की शून्य स्थिती में पौधे की लंबाई शून्य है इसलिए हम शून्य के स्थान पर बिंदु अंकित करेंगे इसी प्रकार सब्ताह एक में पौधे की लंबाई 2 cm है यह लंबाई निरूपित करने के लिए हम सब्ताह एक की उर्ध्वधर रेखा और 2 cm की शैतिज रेखा के प्रतिछेदन पर बिंदु अंकित करेंगे इसी तरह सब्ताह 2 में पौधे की लंबाई 7 cm है यह लंबाई निरूपित करने के लिए हम सब्ताह 2 के उर्ध्वधर रेखा और 7 cm की शैतिज रेखा के प्रतिछेदन पर बिंदु अंकित करेंगे इसी तरह हम सभी प्रेक्षणों यानि अब्जवेशन्स के लिए बिंदु अंकित करेंगे अब हम सभी बिंदुओं को रेखा खंडों से जोडेंगे हमने समय के अनुसार पौधे की लंबाई में व्रिध्धी को रेखा आलेक के रूप में प्रद्रशित किया है इसलिए हम इसे समय व्रिध्धी यानि टाइम ग्रोध का आलेक कह सकते हैं आज हमने देखे रेखा आलेक से संबंदित कुछ मज़ेदार उधारण अगले वीडियो में एक और उधारण देखेंगे